नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 RTI एक्ट के तहत किस प्रकार हम लोग किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ द्वितीय अपील सूचना आयोग में दायर कर सकते हैं या किन किन परिस्थिति में द्वितीय अपील दायर करना चाहिए। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। मैं बिहार राज्य से संबंधित हूँ, इसलिए बिहार राज्य सूचना आयोग में किस प्रकार द्वितीय अपील दायर करेंगे इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। अपने अपने राज्य से संबंधित इसी प्रकार द्वितीय अपील दायर कर सकते हैं। द्वितीय अपील दायर करने हेतु धारा 19 की उपधारा 3 का प्रयोग करना पड़ता है, इसलिए द्वितीय अपील का प्रपत्र धारा 19 3 के तहत हम लोग द्वितीय अपील दाखिल करेंगे। सेवा में बिहार राज्य सूचना आयोग या जिस भी राज्य से आप संबंधित हैं उस राज्य का नाम लिख देंगे, उसका पता लिखेंगे, पूरा विषय में लिख देंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 की धारा उन्नीस तीन के तहत द्वितीय अपील। आवेदक अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड अवश्य देंगे जिससे पत्राचार आसानी से आपके पास पहुंच सके। लोक सूचना पदाधिकारी का नाम एवं पता, जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी को आपने सूचना के लिए हेतु प्रपत्र को दायर किया था उसका नाम और उसके कार्यालय का पता लिखेंगे। नाम नहीं मालूम हो तो मालूम कर लें तो अच्छी बात है, नहीं मालूम हो तो लोक सूचना पदाधिकारी सह अंचलाधिकारी से मांगे हों तो अंचलाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी, थाना अध्यक्ष, पुलिस अधीक्षक, जिस भी पदाधिकारी को आपने सूचना हेतु प्रपत्र को दायर किया था उसी का नाम और पूरा पता लिखेंगे। मांगी गई सूचना प्रपत्र को में जिस बिंदुओं पर आपने सूचना मांगी हो उसी को यहाँ लिखना है। प्राप्त सूचना अगर प्रपत्र क के आलोक में कोई सूचना आधी अधूरी या जो भी सूचना दी गई हो उसका पत्रांक दिनांक यहाँ लिख सकते हैं। प्रथम अपील के तहत मैंने सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत दिनांक इतना को उपरोक्त सूचना मांगने के लिए आवेदन किया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी ने सूचना देने से मना कर दिया या आधी अधूरी सूचना उपलब्ध कराई या गलत सूचना उपलब्ध कराई। इन तीन बिंदुओं पर यदि आपकी शिकायत हो तो आप द्वितीय अपील अवश्य दायर करें या धारा अठारह एक के तहत सीधे शिकायत बाद भी दायर कर सकते हैं। मैंने इस संबंध में प्रपत्र प्रथम अपील दिनांक इतना को दायर किया था।
जिस भी तारीख को आपने प्रथम अपील दायर किया होगा उसका दिनांक यहाँ लिखेंगे। प्रथम अपील पदाधिकारी का आदेश, प्रथम अपील पदाधिकारी का पत्रांक दिनांक से जो भी आदेश पारित हुआ होगा उसका वर्णन करेंगे। अगर कोई आदेश पारित नहीं हुआ हो तो इसमें साफ साफ लिख देंगे कि प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के द्वारा भी स्वसमय कोई आदेश पारित नहीं किया गया। प्रथम अपील को दिए जाने दिए आवेदन पर भी कुछ नहीं किया गया। मैं प्रथम अपील पदाधिकारी के निर्णय से भी संतुष्ट नहीं हूँ। प्रार्थना लोक सूचना अधिकारी को मेरे आवेदन में मांगी गई सूचना तुरंत प्रदान करने का आदेश दें। साथ ही आयोग से यह भी निवेदन है कि लोक सूचना अधिकारी के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश भी करें। आयोग से निवेदन, मैं इस मामले में सुनवाई में स्वयं या अपने प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित रहना चाहता हूं, अतः मुझे सभी सुनवाई की अग्रिम सूचना अवश्य प्रदान करें। साथ ही मैं यह भी निवेदन करता हूं कि इस मामले का फैसला सुनवाई के बाद ही करें। सत्यापन, मैं सत्यापित करता हूं कि इस अपील में प्रदान की गई सूचना मेरी जानकारी में सही है। अपना हस्ताक्षर, पत्राचार का पूरा पता देंगे या दोनों एक ही पता हो तो एक ही देंगे, या जहां डाक आसानी से पत्र पहुंचा सके उस वह पता अवश्य यहाँ लिखेंगे। मोबाइल नंबर दे देंगे, ईमेल भी दे सकते हैं। स्थान, जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, जिस भी जिला डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वहाँ नाम लिखेंगे। तिथि देंगे जिस तिथि को आवेदन करते हैं। संलग्न में आवेदन की छाया प्रति, जो प्रपत्र को आपने लगाया हो सूचना है तो उसकी प्रति, लोक सूचना पदाधिकारी ने जो वो जवाब दिया हो उसकी प्रति, और प्रथम अपीलीय पदाधिकारी को जो जवाब दिया गया हो अगर वो लगा सकते हैं, और उसको आवेदन ध्यान रखेंगे। आवेदन शुल्क और डाक रसीद अवश्य आप उसकी छाया प्रति लगाकर स्व अभिप्रमाणित कर द्वितीय अपील दायर करेंगे तथा एक स्वघोषणा भी देंगे। स्वघोषणा में लिखेंगे, मैं घोषणा करता हूँ, अपना नाम पूरा पता लिखेंगे कि अन्य इस मामले में या समरूप मामले में कोई अन्य द्वितीय अपील या शिकायतवाद दायर नहीं किया है तथा यह मामला किसी न्यायालय या प्राधिकरण में लंबित नहीं है। यह स्वघोषणा में लिख के हस्ताक्षर करेंगे तथा चार अपना स्वलिखित पता अवश्य संलग्न कर भेजेंगे। जय हिंद।